हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको BSSC CGL 3 के फॉर्म भरने में जो सावधानियाँ हैं वो क्या-क्या बरतनी है आपको और क्या-क्या चीज़ें जो कि भरना है। तो बहुत सारे लोग है जो कि आपको बहुत बार मैंने भी जानकारी, लेकिन कुछ जो है विशेष सावधानियाँ की है जो कि ज़रूरत है उसके बारे में ऑनलाइन भर इसको ज़रूर बहुत सारे लोग इसको नहीं पढ़ते और बाद में जो कि परेशान होते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने से संबंधित है जो कि निर्देश के बारे में देखते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु विस्तृत आवश्यक निर्देश आयोग के वेबसाइट पर उपलब्ध है और अक्षरशः अनुपालन नहीं करने पर ऑनलाइन आवेदन भरने के क्रम में अभ्यर्थी द्वारा की गई प्रविष्टि किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आयोग जिम्मेदार नहीं होगा। मतलब आपने गलती कर दिया और आयोग को आप ये नहीं कर सकते हैं कि साइबर कैफे में ये किसी ने गलत भर दिया या नेटवर्क चला गया, ये आपकी जिम्मेवारी है। उसके बाद क्या है, ऑनलाइन आवेदन की प्रविष्टियों में किसी प्रकार के सुधार या परिवर्तन हेतु समर्पित अभ्यावेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। मान लीजिए कि आपने फॉर्म सबमिट कर दिया और आपका फाइनल हो गया, उसके बाद आप सोचते हैं कि अब गलतियां हो गई, तो कोई भी अभ्यावेदन भी अगर आप देंगे कि बहुत सारे लोग इंटर लेवल में भी कि सर मेरा ये गलत भरा गया, वो गलत भरा गया, तो एक आवेदन, लेकिन उस पर जो कि विचार नहीं होगा, ये पहले ही स्पष्ट कर दिया गया। अभ्यर्थी के नाम, माता का नाम, पिता का नाम, जन्म तिथि, मैट्रिक या समकक्ष प्रमाण पत्र अंक पत्र के अनुसार होना चाहिए। मतलब ये जो है, जैसे बहुत सारे लोगों को कहना है कि मेरा ग्रेजुएशन में फादर का नेम गलत है, इंटर में गलत है, तो क्या भरना चाहिए? तो जो मैट्रिक में सही है, मैट्रिक के अनुसार आपको भरना है। किसके अनुसार भरना आपको? जन्म तिथि, पिता का नाम, माता का नाम, अभ्यर्थी का नाम, किसके अनुसार भरना है? अभ्यर्थी। बहुत सारे लोग आधार कार्ड में गलत है, उसके लिए भी टेंशन है, एकदम बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। आपको किसके लिए भरना है? मैट्रिक का जो अंक पत्र है और जो सर्टिफिकेट है, क्योंकि उसके अनुसार है जो कि आपको भरना है। और किसी के ग्रेजुएशन में गलत है तो आप सुधरवा लें, नहीं तो फिर है जो कि मैट्रिक के अनुसार ही भरे। तो ये ध्यान रखें, सभी अभ्यर्थी अपने कोटि की प्रविष्टि सावधानी पूर्वक आश्वस्त होने के उपरांत ही भरे। बहुत सारे लोगों का है जो कि कोटि है जो कि क्लियर नहीं रहता, उसके बाद भी आश्वस्त हो ले तभी है जो कि, जैसे लोहार जो जाति है उनका है जो कि अभी चल रहा है, क्योंकि वो मामला क्रिटिकल है और इसलिए क्योंकि पहले वो एसटी में थे, अब क्या ईबीसी भरेंगे नहीं भरेंगे, क्योंकि वहाँ पर भरेंगे नहीं भरेंगे, वो जो प्रमाण पत्र है उसके अनुसार है जो कि भरना है। और जहाँ तक सवाल है कि मान लीजिए कि कोई डिसीजन नहीं आता, तो जो आपके सर्टिफिकेट बने हुए हैं उसी के आधार पर, मान लीजिए एसटी का आपने बना लिया है तो वर्तमान में बना, तो एसटी के आधार पर, क्योंकि जो आपके पास सर्टिफिकेट है, सर्टिफिकेट कभी गलत नहीं हो क्योंकि सरकार द्वारा किया, तो एसटी का तो एसटी से ही भरे, भले भविष्य में अभी ये जो कि मान्यता मिले या ना मिले, लेकिन जो सर्टिफिकेट है उसी के अनुसार भरे। लोहार जनजाति जो जाति वाले हैं।
और उसके जो है अभ्यर्थी के नाम ये क्लियर हो गया। दृष्टिहीन या कम दृष्टि वाले दिव्यांग अभ्यर्थी जिनकी निशक्तता 40 प्रतिशत या उससे अधिक है द्वारा ऑनलाइन आवेदन में अंकित श्रुति लेखक की आवश्यकता है या नहीं को सेलेक्ट करेंगे, जिसके अनुसार उन्हें श्रुति लेखक उपलब्ध कराया जाएगा। मतलब ये जो फॉर्म में है आपको उसी समय जो कि ये भूल नहीं करना, बाद में क्या होगा कि मैंने जो कि ध्यान नहीं दिया यस या नो पर, तो होगा क्या कि आपको श्रुति लेखक उपलब्ध नहीं कराया जाएगा और फिर जो कि आपकी परेशानी बढ़ जाएगी। इसीलिए जब भी 40 प्रतिशत या उससे अधिक है तो श्रुति लेखक की आवश्यकता में यस जरूर करें। अगर आपको लगता है कि ज़रूरत नहीं है तो नो कर सकते हैं। तो मतलब इसको ध्यानपूर्वक भरना है, ये नहीं कि हड़बड़ा कर भरना है। और उसके बाद क्या है, अभ्यर्थी आवेदन भरने के समय अपना साफ एवं उच्च गुणवत्ता का फोटोग्राफ अपलोड करेंगे। मतलब क्वालिटी दिखनी चाहिए, नहीं कि धुंधला नहीं हो, जिसमें पूरा चेहरा तथा आंखें खुली दिखनी चाहिए एवं फोटोग्राफ की पृष्ठभूमि सफ़ेद होनी चाहिए। तो बहुत सारे लोग जो कि बिना इस पर ध्यान बिल्कुल नहीं दे रहे हैं, एकदम नहीं दे रहे हैं। जो भी आया ब्लू है, रेड है, ब्लैक है, सब क्या चल जाएगा, चल आपके विज्ञापन में लिखा हुआ हालांकि चल जाएगा वो अलग बात है, लेकिन फिर यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ सफ़ेद, मतलब बैकग्राउंड सफ़ेद। तो आजकल बहुत सारे ऑनलाइन है जो कि मिलते हैं बैकग्राउंड चेंजर, उस पर वहाँ पर जाकर है जो कि वाइट पर दबा देंगे तो अपने आप है जो कि वो फोटो जो है आपको जो ऑनलाइन फ़ोटो है वो सफ़ेद हो जाएगा पृष्ठभूमि, चाहे वो ब्लैक या ग्रीन या जो भी रहेगा वो चेंज हो जाएगा सफ़ेद में। अभ्यर्थी इस फोटो कम से कम पाँच अतिरिक्त प्रतियां अपने पास सुरक्षित रखें ताकि आवश्यकता पड़ने पर आयोग द्वारा मांगे जाने पर उसे उनके द्वारा मतलब इसको रखना है। लेकिन जनरली लोग इसको रखते नहीं है, ध्यान नहीं देते, फॉर्म भरा गया, टेंशन खत्म। उसके बाद क्या है, अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन आवेदन भरने मात्र से ही उनकी अभ्यर्थी सुनिश्चित नहीं मानी जाती है, मानी जाएगी। अभ्यर्थियों की अर्हता के संबंध में उनके द्वारा प्रस्तुत प्रमाण पत्रों कागजातों के आधार पर आयोग का ये अंतिम निर्णय आपके जांच जो कागजात हैं उसकी जांच होगी। अभ्यर्थियों को सभी वांछित प्रमाण पत्र मूल में काउंसलिंग के सत्यापन हेतु प्रस्तुत करना होगा। प्रमाण पत्र मूल में काउंसलिंग समय प्रस्तुत नहीं करने उम्मीदवारी क्या हो जाएगी, इनकी रद्द हो जाएगी और इन पर अंतिम निर्णय लेने का अधिकार आयोग को होगा। तो मतलब ये जो है आपको उस समय करना पड़ेगा, कोई बहाना नहीं चलेगा कि सर्टिफिकेट भुला गया भुला गया तो आप फिर से नया निकलवा ले या फोटोकॉपी आपको दिखाने पर नहीं चलेगा। तो ये जो कि आप आश्वस्त हो ले कि आपके पास मूल है जो कि है। अभ्यर्थी यह सुनिश्चित करेंगे कि प्रारंभिक परीक्षा ऑनलाइन समर्पित करते समय उनके पास सभी वांछित प्रमाण पत्र एवं अंक पत्र मूल रूप से उपलब्ध है। यही बात है जो कि स्पष्ट रूप से लिखा गया। तो ये सब बातों का अभी से ध्यान रखेंगे तो गलतियां हैं जो कि नहीं होगी। और क्या है यहाँ पर किस और निर्देश क्या है, किसी भी अभ्यर्थी के परीक्षा में सम्मिलित होने के पात्रता निर्धारण आयोग द्वारा किया यह अंतिम निर्णय होगा और उन्हीं अभ्यर्थियों को परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए जिनके द्वारा आयोग प्रवेश पत्र जो कि निर्गत किया जाएगा। किसी प्रकार के पैरवी जो कि नहीं चलेगा। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने के क्रम में हिंदी और अंग्रेजी हस्ताक्षर का स्कैन कर अपलोड करेंगे। मतलब वो जो साइज है आपको इसी के अनुसार है जो कि करना है। मैं आपको साइज थोड़ा सा दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ।
तो ये जो हिंदी इंग्लिश का जो साइन है आपको इसी के अनुसार, नहीं तो वो लेगा ही नहीं। 200 पिक्सल है जो कि वाइट होना चाहिए और 60 पिक्सल हाइट, ये साइन इंग्लिश का है और उसी तरह हिंदी का मतलब इसका होना चाहिए। और फोटो के लिए जो है आपको फोटो के हाइट जो मैं भी दिखा देता हूँ कितनी होनी चाहिए। फोटो की हाइट है जो कि 20 के बी से 50 के बी होना चाहिए और ये लोग सिग्नेचर वाला जो है 10 के बी बीस के बी के बीच में होना चाहिए। मतलब दो चीज़ों को फोटो जब भी किसी से बनवाए तो तीन चीज़ों का स्पष्ट रूप से ध्यान रखे, चाहे साइबर कैफे में बनाए या खुद बनाए। पहले तो ये साइज आपको मेंटेन रखना 20 से पचास पचास के बी है जो कि होना चाहिए। दूसरा है जो कि 200 पिक्सल से वाइट है जो 230 पिक्सल होना चाहिए, 200 पिक्सल वाइट होना चाहिए और 230 पिक्सल है जो कि हाइट होनी चाहिए। तो ये तीन चीज़ जब तक ध्यान नहीं रखें आपके फोटो है जो कि इसमें अपलोड नहीं होगी। जब मान लीजिए कि इसमें 20 के बी हो गया और 200 पिक्सल और 230 पिक्सल हो गया तो ये अपलोड अपने आप हो जाएगा। उसी तरह 10 के बी से 20 के बी हिंदी इंग्लिश सिग्नेचर 200 पिक्सल और 60 पिक्सल हाइट में नहीं होगी और इसके बीच में 10 के बी से तो ये नहीं लगेगा। तो ये चीज़ का है जो कि आपको, और तीसरा क्या है, ये जो बैकग्राउंड आप देख रहे हैं ब्लू है, ये गलत है, विज्ञापन के अनुसार चल जाएगा वही फिर होगा कि बाद में परेशानी हो सकती है। इसीलिए बैकग्राउंड को इसको क्या करना है, बैकग्राउंड चेंजर में जाकर इसको ये ब्लू बैकग्राउंड किसको कहा जाता है, ये ये जो पोर्शन देख रहे हैं ब्लू यही है, ये गलत है। इसको क्या करना, व्हाइट में करना है। व्हाइट में करने के लिए बैकग्राउंड चेंजर में वही जो फोटो है तो ले जाएंगे तो अपने आप है जो कि बन जाएगा, सफ़ेद हो जाएगा। तो ये रहा। और आवेदन अपना अद्यतन रंगीन फोटो अपलोड कर, किसी परिस्थिति में पुराना फोटो अपलोड, बहुत सारे लोग क्या करते हैं फोटो नहीं करने के कारण पुराना फोटो, तो ये आपकी परेशानी हो। अभ्यर्थी अपने आवेदन पत्र जो सबमिट करेंगे पूर्व प्रीव्यू देख लेंगे संतुष्ट हो गए एवं अधिक कोई सुधार एडिट ऑप्शन का उपयोग कर आवश्यक सुधार करने के उपरांत ही सबमिट, मतलब जो भी एडिट करना है वो आपको आवेदन फॉर्म फाइनल सबमिट करने के पहले होगा, उसके बाद है जो कि आपको नहीं होगा। फिर क्या, एक अभ्यर्थी द्वारा मात्र एक ही ऑनलाइन आवेदन, किसी भी अभ्यर्थी द्वारा एक से अधिक आवेदन पत्र एक ही पता या पता बदलकर भरे जाने के उनके सभी आवेदनों को स्वीकृत अस्वीकृत कर दिया जाएगा। अभ्यर्थी मतलब आप अगर एक बार गलती कर दिए हैं आवेदन में तो उसको छोड़ दें, नहीं तो आपको क्या होगा, कम से कम चलिए बाद में आप रिपीट या शपथ पत्र देकर उसको सुधार, लेकिन अगर आप दो फॉर्म जोश में आकर भर दिए तो फिर है जो कि आपका जो कि दोनों चला जाएगा और फिर आपको कोई बचाने वाला नहीं। इसीलिए अगर कोई गलती अगर फॉर्म में हो भी गई है तो उसका उपाय है जो कि भविष्य में हो सकता है, लेकिन ध्यानपूर्वक बने। वैध एवं सक्रिय मोबाइल नंबर तथा ईमेल आईडी दर्ज करना अनिवार्य है, क्योंकि भविष्य में संवाद के लिए इसे इस्तेमाल, अगर आप गलत या अवैध नंबर करेंगे तो परेशानी किसकी होगी, आप ही की होगी। फिर आप आयोग को नहीं कर सकते कि मेरा नंबर पर ओटीपी नहीं आ रहा तो मैसेज नहीं आ रहा, ये सब आप नहीं कहेंगे। ये जो है application form number, registration number, roll number को सुरक्षित रखना है और डुप्लीकेट या जो कि बाद में निर्गत नहीं किया, ये सब है जो कि आपको अपने पास फोटो ये सब रखने के लिए कहा जा रहा है।
विभिन्न परीक्षाओं में क्या हो रहा है कि इम्प्रेशन है, इम्प्रेशनेशन करने का प्रयास किया जा रहा है पर रूप धारक, तो इसके लिए बायोमेट्रिक थंब इम्प्रेशन लिया जा सकता है। तो इसीलिए जो कि किसी भी तरह की विसंगति होने पर जो कि कार्रवाई पर किया जाएगा। वैसे अभ्यर्थी जो पहले से पकड़ा गए हैं उनको जो कि आदेश पारित किया गया हो, सम्मिलित नहीं हो सकते हैं वो जिनको रोक लगा हुआ है परीक्षा में। उसके बाद देखते हैं और अगला क्या है। तो ये सब है जो कि सावधानियां हैं जो कि आपको बरतनी है। और फीस जो है आप देख रहे हैं चौदह चार से जो आवेदन शुरू हो गई है। फी, फीस में भी जो है आपको सामान्य वर्ग पिछड़ा वर्ग पुरुष अभ्यर्थी के लिए जो कि 540 है, महिलाओं के लिए, दिव्यांग के लिए और एस सी एस टी के लिए जो कि आपको 135, और बिहार के बाहर राज्य के लिए भी है जो कि पाँच सौ चालीस रुपये जो कि दिया जाएगा। और ये credit card, debit card, UPI, net banking सभी से जो कि भरा जाएगा। बहुत सारे लोग जो प्रमाण पत्र को लेकर जो मैंने बताया था कि B C A B C A जो कि उसकी एन सी एल बनवा ले, तो वो मैंने इसलिए कहा था क्योंकि आपके आवेदन में अगर आप कॉलम फॉर्म भरते, बिना फॉर्म भरे तो कोई भी कुछ भी कर सकता है, लेकिन अगर जब आप फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पर जो ऑप्शंस है वो B C N C L लिखा और लिखे E B C N C L, M B C N C L लिखा हुआ है, जाति प्रमाण पत्र जो एस सी एस टी के लिए ई डब्ल्यू एस। तो इन सब इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आप लोग इस वैकेंसी में कम से कम बी सी और ई बी सी बनवा ले। बहुत सारे लोगों का कहना कि ओ बी सी चल चलेगा, ये बात सही है कि चलेगा, फिर वो आप फंसेंगे फंसेंगे तो फिर आपको उस समय कोई बचाने वाला नहीं रहेगा। इसीलिए बी सी बी सी है जो कि आपका अगर आप नहीं बनवाए, कभी भी नहीं बनवाए हैं तो आप लोग है जो कि प्लीज़ बनवा लें। अगर पुराना भी है तो भी चलेगा, क्योंकि वहाँ पर अठारह काउंसलिंग के समय भरना पड़ेगा अठारह बी फॉर्म तो चल जाएगा। लेकिन उन सब के चक्करों में ना रहें जो ओ बी सी भी चलेगा चलेगा, फिर उन लोगों का कहना है कि ये कहाँ लिखा हुआ है कि नहीं, नहीं चलेगा। लेकिन आपके फॉर्म में स्पष्ट रूप से जब आप फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पर लिखा हुआ B C N C L और E M B C N C L, यही दो ऑप्शन दिया हुआ। तो इसके आधार पर आप समझ सकते हैं कि यही दोनों का नंबर भरना है और दिनांक भरना है। और उन सब के चक्करों में ना रहें कि वो जो चलने वाला जो धंधा है वो अभी भी चल रहा है सोशल मीडिया पर कि चल जाएगा, कुछ नहीं होगा। बहुत सारे लोग तो मुझे भी अभी भी फ़ोन आता है कि सर बाद में सर्टिफिकेट बनवा लूँगा, तो अब कहाँ बाद में सर्टिफिकेट बनाएं, जब आपको प्रमाण पत्र संख्या भरनी है। तो ये जो इंटर लेवल में जो घटनाएं हुई है ये यही बाद में चलेगा। और बहुत सारे अभी भी यही राय दे रहे हैं कि चलो ओबीसी चल जाएगा, चल जाएगा, इसी चक्कर में फिर आपको परेशानी, आयोग फिर बाद में कहेगा मैंने तो आपको फॉर्म में स्पष्ट रूप से लिख दिया था कि मुझे बीसी और ईबीसी एनसीएल है जो कि चाहिए, मैंने तो ये नहीं कहा था उसमें ऑप्शन में कि ओबी एनसीएल भी ऑप्शन में नहीं दिया था। तो क्या इंटर लेवल में मान्य बहुत सारे तो मान्य चल जाएगा आपके शपथ पत्र में लिखा हुआ सारे लोग देख रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप है जो कि उसको उल्लंघन कर दें और जो ऑप्शन दिया हुआ B C N C L और E B C N C L Bihar सरकार के परिणाम उसको जो कि उल्लंघन कर दें, फिर बाद में आप कहेंगे नहीं चलेगा, फिर आप ही हल्ला करेंगे और आप किनको परेशानी होगा जो आपने फॉर्म, इसलिए गलत लोगों से जो कि गुमराह होने से बचे। और जो कि मेरा सजेशन यही है कि आपके पास अगर अभी मौका है तो आप बनवा, अगर नहीं बन पाता है, अगर किसी कारणवश आपको B C B C नहीं बन पाता है और ओ बी सी है और लगता है कि नहीं मुझे आरक्षण लेना है, तब आप है जो कि ओ बी सी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वो अंतिम चरण है। और मेरा कभी भी सजेशन ये नहीं, गलत डायरेक्शन कभी भी नहीं। जब आपके पास समय है, बी सी बी सी अभी बीस दिनों में अगर आप चाहेंगे तो बन सकता है या दस दिनों में बन सकता है, तो आप है जो कि दौड़ सकते हैं या करवा सकते हैं तो कर लें, कि बाद में आप इन सब चक्करों में ना आपको उसके बाद क्या है, अभी तो फॉर्म के चक्कर में फिर आपको पढ़ाई पढ़नी होगी, तो पढ़ाई के लिए मैंने जो कि ऑनलाइन क्लासेज भी शुरू किए हैं। कुछ परेशानियां हैं डिजिटल बोर्ड को लेकर, मैं उसको दूर करने का प्रयास कर रहा हूं, जिससे कि आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, चाहे मैथ्स हो, रीजनिंग हो, जो जीएस हो, आपको इस तरह से, क्योंकि टारगेटेड है, ऐसा नहीं कि मुझे छः दो साल के बाद पीटी परीक्षा हो, परीक्षा हो गया, आपको मैक्सिमम नवंबर तक जा सकती है परीक्षा, तो उसी को ध्यान में रखते हुए जो कि ऑनलाइन क्लासेज आप लोग भाग ले सकते हैं। और टेक्निकल जो भी है उसको मैं दूर करने का प्रयास करूँगा और उन्हीं सब्जेक्ट को सिलेबस वाइज पढ़ाऊँगा, ऐसा नहीं कि कहीं से भी शुरू होगा, जो सिलेबस में आपके उसी के अनुसार बताऊँगा। तो इस वीडियो को लाइक और अगर कर पसंद आता है तो उसके लिए धन्यवाद।